इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. और फ्लाक्स और स्टेबलेट दो एंटी बाउटिक्स का एक मिश्रण है, जो सूक्ष्म जीवों को प्रभावी रूप से मारता है. इसका इस्तेमाल स्ट्री रोग इंफेक्शन, फिफडो के इंफेक्शन, मूत्र इंफेक्शन और गेस्ट्रो इंटेस्टिनल इंफेक्शन जैसे अधिक डायरिया या पेचिश के इलाज के लिए किया जाता है. औफलाक्स औस्टेबलेट को भोजन के साथ लिया जाना चाहिए लेकिन बहतर प्रभाविक्ता सुनिश्चित करने के लिए इसे एक नियत समय पर लिया जाना चाहिए इसे बताए गए डोस से अधिक न लें क्यूकि इसकी ओवर डोस आपके शरीर पर नुकसान दायक असर कर सकती है अगर आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं तो याद आने पर इसे तुरंत लें यदि आप बहतर महसूस करते हैं तब भी पूरी तरह से रिकवरी के लिए इलाज पूरा करें इस दवा से मिचली आना, उल्टी, पेट दर्द, भूक में कमी, सिर्ध दर्द, आदी जैसे कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं ऐसे किसी भी साइड इफेक्ट को दूर करने के लिए सलाह दी जाती है कि पोशक संतुलित आहार खाएं और खूब सारा तरल पदार्थ पिएं अगर इन में से कोई भी साइड इफेक्ट बढ़ जाते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्ष करें अगर आपको किसी अलजिक रियेक्शन, चिकते, खुजली, सूजन, सांस, फूलना, आदी का अनुभव होता है तो आपको तुरंत चिकित सकिया मदद लेनी चाहिए इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको अपने लिवर या किड्नी में कोई समस्या है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए साथ ही, अगर आप किसी स्वास्थि स्थिती के लिए कोई दवा ले रही हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को डॉक्टरों से भी सलाह लेनी चाहिए शराब पीने से बचें क्यूंकि इस दवा से अत्यधिक चक्कर आ सकते हैं आम तोर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को प्रभावित नहीं करता है लेकिन यदि आपको नींद आ रही है या चक्कर आ रही है तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए अगर आपको इस दवा से ग्यात अलजी है तो आपको इस दवा का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए और अपने डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए उपचार के दोरान उच्चित आराम करने की सलाह दी जाती है ताकि दवा असरदार तरीके से काम कर सके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिये हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज्यादा जानकारी प्राप्ट कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आय हो तो कृप्या इस वीडियो को लाइक करें अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विशय में तो आप कमेंट में बता सकते हैं अगर आपको ऐसे ही और दवायों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही नोटिफिकेशन बेल को आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद